इस वीडियो में हम Mefkind फोर्ट Suspension Syrup का रिव्यू करने वाले हैं और पूरी और सही जानकारी देने वाले हैं। तो हम जानेंगे कि इस सिरप को पीने से कौन-कौन सी समस्याएं दूर हो जाती हैं बच्चों की, और आपको बता दें कि बच्चों की बहुत सारी समस्या और बीमारी को ठीक करने के काम आता है ये सिरप। हम जानेंगे इस सिरप का डोज बच्चों को कैसे देना होता है और इस सिरप को पिलाने के बाद बच्चों के शरीर में कौन-कौन से साइड इफेक्ट हो सकते हैं और इस सिरप के अंदर जो साल्ट कंपोजिशन होता है वो बच्चों के शरीर में कैसे काम करता है। तो आइए जान लेते हैं पूरी जानकारी और वीडियो को करते हैं शुरू। तो सबसे पहले Mefkind Syrup के बारे में हम आपको बहुत ही महत्वपूर्ण और ज़रूरी जानकारी देते हैं कि अगर किसी बच्चे को सिरप को पिलाने से पहले पीलिया है, पीलिया की बीमारी है, तो उसको भूल कर भी ना पिलाएं और डॉक्टर की सलाह के बिना तो बिल्कुल भी ना पिलाएं। या किसी बच्चे को लीवर की कोई समस्या है, लीवर से जुड़ी कोई बीमारी है, उसका इलाज चल रहा है, तो भी डॉक्टर की सलाह के बिना इसे कभी भी बच्चों को ना पिलाएं। और आपको बता दें कि ये सिरप सिर्फ बच्चों के लिए होता है, बड़े लोगों के लिए नहीं होता है। आइए अब आपको बता देते हैं Mefkind Suspension Syrup में यूज़ होने वाले साल्ट कंपोजिशन के बारे में। तो इस सिरप के अंदर Mefenamic एसिड 50 mg और पैरासीटामोल 125 mg होता है। इस सिरप को मैनकाइंड फार्मा कंपनी द्वारा बनाया जाता है, जो कि अपने आप में बहुत अच्छा ब्रांड है। आइए अब बात कर लेते हैं कि कौन-कौन सी समस्याओं में इस सिरप को बच्चों को दिया जाता है, डॉक्टर सजेस्ट करते हैं, और कौन-कौन सी समस्याओं को इस सिरप के द्वारा ख़त्म किया जाता है। तो अगर बच्चे को पथरी का दर्द है और साथ में बुखार है तो इस सिरप को डॉक्टर सजेस्ट करते हैं, बहुत ही अच्छा वर्क करता है। या बच्चे को बुखार के साथ में लीवर का दर्द है, या बच्चे को पेट दर्द के साथ में बुखार है, या दांत का दर्द है उसके साथ में बुखार है, या बदन दर्द है उसके साथ में बुखार है, या हाथ पैरों में दर्द है उसके साथ में बुखार है, या पेट की कोई समस्या है, पेट से जुड़ी कोई भी दिक्कत है और दर्द है और उसके साथ में बुखार है, पेट की ऐंठन है, या लूज़ मोशन के कारण बच्चे को पेट में दर्द हो रहा है और साथ में बुखार है, तो बच्चे के किसी भी प्रकार के दर्द के साथ में बुखार होने पर इस सिरप को डॉक्टर देते हैं और ये बहुत ही ज़्यादा फ़ायदेमंद होता है। बात कर लेते हैं इस सिरप को पिलाने के बाद बच्चों के अंदर कौन-कौन से साइड इफ़ेक्ट हो सकते हैं। तो इसको पिलाने के बाद अगर बच्चे को बहुत ज़्यादा लूज मोशन हो जाते हैं, या नोजिया की शिकायत हो जाती है, या उल्टियाँ होने लगती हैं, या शरीर में किसी भी प्रकार की एलर्जी हो जाती है, या लाल चकत्ते होने लगते हैं, तो आप तुरंत समझ जाएँ कि यह सिरप आपके बच्चे को सूट नहीं कर रहा है और उसको पिलाना तुरंत बंद कर दें और अपने डॉक्टर से सलाह लें। अब बात कर लेते हैं डोजेस के बारे में कि इसके डोज किस तरीके से बच्चों को देने होते हैं। तो वैसे तो इसके डोज हमेशा डॉक्टर की सलाह के अनुसार लेने चाहिए, क्योंकि इसके जो डोज हैं बच्चों की एज, वेट और कैसी कंडीशन है बच्चे की उसके हिसाब से दिए जाते हैं। फिर भी एग्जाम्पल के तौर पर मैं आपको इसके डोज बता देता हूं। तो अगर आपका बच्चा एक साल से चार साल तक की उम्र का है तो उसको 2.5 ml कुछ ना कुछ खिला पिला कर देना चाहिए, खाली पेट नहीं देना चाहिए। अगर आपका बच्चा चार साल से बारह साल तक का है तो उसको 5 ml कुछ ना कुछ खिला पिलाकर खाली पेट कभी ना दें, उसको दे सकते हैं। तो Mefkind Suspension Syrup के बारे में हमारे द्वारा दी गई जानकारी आपको कैसी लगी वीडियो के नीचे कमेंट करके ज़रूर बताएं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल पे क्लिक कर लें ताकि नोटिफिकेशन के द्वारा आपको अच्छी अच्छी दवाइयों के बारे में अच्छी अच्छी जानकारी मिलती रहे। हम अपने चैनल पर सभी तरीके की दवाइयों के बारे में अच्छी अच्छी जानकारी लेकर आते रहते हैं, रिव्यू करते रहते हैं। मिलते हैं अगले नए वीडियो में नई जानकारी के साथ। Thank you so much.